Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब लोग? और अभी सुबह का टाइम है, तो आज मेरा मन किया ना कि आज मैं पराठे बनाऊं। तो बहुत दिनों से जो है मैंने पराठे नहीं बनाए थे, तो मैंने सोचा कि चलो आज बना लिया जाए। तो बस इसी वजह से मैं आज पराठे बना रही हूँ। और अभी मैंने आलू को भी उबाल कर रख दिया है कद्दूकस करके। और मैंने अभी कढ़ाई पर जो जीरा और थोड़ा सा सरसों का दाना जो है वो डाला है, और कुछ हरी मिर्च भी लिए हैं, एक दो हरी मिर्च को मैंने इस तरह से काट कर डाला है इसमें। और इसको अभी अच्छे से भून लूँगी। और उसके बाद मैं थोड़े से जो सूखे मसाले होते हैं उसको ऐड करूँगी, जैसे हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार जो है नमक। और उसके बाद जो है मैंने आलू को डाला है। आलू को अच्छे से भून लूँगी, इसके मसालों के साथ जो है मिला लूँगी इसको। और मसालों के साथ मिलाने के बाद उसको मैं अच्छे से थोड़ा सा 5-10 मिनट के लिए मैं इसको भूनूंगी। और इसमें थोड़ा सा नमक भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और उसके बाद मैंने कुछ हरा धनिया की जो पत्ती होती है उसको मैंने काट लिया था, तो उसको भी अभी मैंने उसमें ऐड कर दिया है। तो अभी मैं इसको भी मिला लूँगी अच्छे से। और मैं ना ज़्यादातर आलू का पराठा नहीं बनाती हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा पसंद नहीं है मुझे, लेकिन कभी कभार खा लेना चाहिए। तो अभी मेरा आलू है जो है बन चुका है, तो इसको मैं अभी ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाली हूँ। और इसको ठंडा होने के बाद ही हम पराठे में डालेंगे, नहीं तो ये फिर फटने लगता है।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? और अभी आज का दिन है, आज मंगलवार है और तारीख है आज 19 तारीख। और मैंने जो है ना नहा कर मैं आ गई हूँ और आज मैं जो है पराठे बना रही हूँ। तो मैंने बहुत दिनों से जो है ना आलू के पराठे नहीं बनाए, तो आज मैं आलू के पराठे बना रही हूँ। और माही भी जो है तैयार हो गई है स्कूल जाने के लिए। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज आलू के पराठे बनाती हूँ। और आज हस्बैंड भी हैं घर पर, और वो कल रात ही आ गए थे और अभी वो खाना खा के जाएंगे। खाना तो नहीं खाएंगे लेकिन थोड़ा सा नाश्ता करके जाएंगे, तो इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज आलू के पराठे बना लेती हूँ, अच्छा लगेगा। बहुत दिनों से हम लोगों ने नहीं खाया था आलू के पराठे, तो इसी वजह से मैं बना रही हूँ। और आप लोग सोच रहे होगे ना कि मैं डाइटिंग कर रही थी। मैंने आपको पहले भी बताया मैं डाइटिंग नहीं कर पाती हूँ, सच बता रही हूँ। और अभी तो टाइम है ना खाने का, और अब नहीं खाएंगे तो फिर कब खाएंगे? जब हमारा शरीर हमारा साथ नहीं देगा तब तो खा नहीं सकते हैं, क्योंकि तब तो हमें कुछ भी खाने से भी मतलब हमारा डाइजेशन नहीं होगा। लेकिन अभी तो हम लोग कर पा रहे हैं, तो अभी नहीं खाएंगे तो फिर कब खाएंगे? इसी वजह से ना मैं कभी कभी सोचती हूँ, देखो हमारा शरीर ही ऐसा है, खाना खाने या ना खाने से कोई मतलब नहीं है। और मेरे हस्बैंड भी तो खाना खाते हैं, अच्छे से खाना खाते हैं, लेकिन वो तो इतना मोटा नहीं है ना, इतना उनका वेट तो इतना नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि वो तो चाहते हैं कि मेरा वेट बढ़े।
वो खुद चाहते हैं कि काश मेरा थोड़ा सा वेट बढ़े, और वो खाते भी हैं जितना उनको चाहिए खाना, जितना वो खा सकते हैं, लेकिन वो तो नहीं बढ़ रहा है उनका वेट। तो मैं खा रही हूँ तो मैं भी तो ज़्यादा नहीं खा रही हूँ ना, जितना मुझे भूख होता है मैं उतना ही खाती हूँ। तो खाने या ना खाने से कोई मतलब नहीं है गाइस, क्योंकि जो लोग खाते हैं कोई भी तो ऐसा नहीं है ना कि भूखा आधा खाकर आधा भूखा रह रहा है ना, सब लोग तो अच्छे से खा रहे हैं। और खाने में इसी वजह से ना मैं कभी कभी सोचती हूँ नहीं करूँगी मैं डाइटिंग, कुछ भी नहीं करूँगी, बस थोड़ा सा हल्का सा खाना खा लूँगी। बिल्कुल ना खाने से तो अच्छा है ना कि थोड़ा सा खाकर हम लोग इसको जो है मैनेज करें और अच्छे से मतलब हेल्दी डाइट लें, तो यही होता है। तो इसी वजह से ना मैंने सोचा कि मैं कोई भी डाइटिंग नहीं करूँगी। और वैसे तो मैं हर रोज़ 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 तो हम लोग ये सब नहीं खाते हैं, ऑयली खाना, ये आलू का पराठा, ये सब मैं रोज़ नहीं खाती हूँ। तो कभी कभार तो चलता है ना, कभी कभार तो खा लेते हैं हम लोग, कभी कभार मन करता है खाने का, तो कोई बात नहीं कि कभी कभार हम लोग खा लेते हैं, इसमें कोई भी वेट नहीं बढ़ जाएगा। और कम कहाँ है जो बढ़ेगा, है ना। <laughs> कम तो नहीं है, बस बढ़ा हुआ ही है। और थोड़ा सा सही अगर आलू के पराठे खाने से थोड़ा सा बढ़ भी जा रहा है ना तो कोई बात नहीं है। तो मैंने ना आलू को उबाल कर, और लाइट चली गई है, लाइट नहीं है हमारे यहाँ, तो मैंने चार्जर को जलाया हुआ है। तो मैंने ना जो है आलू को उबाल लिया था और आलू को मैंने भूंज भी लिया है और उसको मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है थोड़ी देर के लिए। और मैंने आटा को भी लगा लिया था। तो अभी मैं ना ये जब मेरा ठंडा हो जाए आलू तो फिर मैं इसमें पराठे बनाऊंगी, और ज़्यादा पराठे नहीं बनाऊंगी, बस 4-5 पराठे बनाऊंगी ताकि हम लोग खा सके। मेरे हस्बैंड खाएंगे, मैं और मेरी सासू माँ, तो हम तीनों के लिए मैं 4 पराठे बनाऊंगी। तो बस चलिए फिर मैं अपना पराठा है जो है बना लेती हूँ। और ये मेरा जो है ठंडा हो चुका है।
और आटा को लगाने के बाद ना कुछ टाइम के लिए मैंने इसको रख दिया था ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो अभी मैं इसकी लोरियां बना लूँगी। और मैंने ना आटा जब गूंदा था ना तो बहुत ज़्यादा हो गया था, तो इसी वजह से थोड़ा थोड़ा गीला हो गया था, तो थोड़ा थोड़ा देते देते ना ये आटा बहुत ज़्यादा हो गया है। तो 1-2 की मैं सादा जो रोटी होती है वही बना लूँगी और 4-5 पराठे बनाऊँगी। और इतना सारा पराठे अगर बनाऊँगी ना तो कोई नहीं खाएगा, तो इसी वजह से मैं कुछ को पराठे बनाऊँगी और कुछ को ऐसी सादी रोटी बनाऊँगी। तो इस तरह से मैं बनाती हूँ गाइस। और मुझे इतना नॉलेज नहीं है आलू का पराठा बनाने में, क्योंकि हमेशा मैं नहीं बनाती हूँ, कभी कभार मैं देख दाख के बना लेती हूँ, यूट्यूब में कभी देख के बना लेती हूँ, तो इसी तरह से मैं बनाती हूँ। और आप लोग अगर इस तरह से नहीं जानते हो तो ज़रूर फॉलो करना मुझे, और इसी तरह से ही आप लोग बनाना अगर आप लोग नहीं जानते हो बनाना। और अगर जानते हो ना तो मुझे बताना कि मैं सही तरीका है ना ये बनाने का या नहीं है, आप लोग ज़रूर बताना मुझे कमेंट करके।
तो चलिए फिर मैं अपना पराठा जो है बना लेती हूँ और फिर मैं आप लोगों से थोड़ी देर के बाद बात करूँगी।
तो अभी मेरा जो पराठा है ना गाइस वो बन चुका है, मैंने पराठे बना लिए हैं पूरे। और आप लोगों को लाइट की वजह से अच्छा नहीं दिखा होगा ना, क्या है ना थोड़ा सा अंधेरा है क्योंकि लाइट नहीं है अभी, तो इसी वजह से आपको नहीं दिखा होगा, तो इसके लिए सॉरी। और अगर मैं किसी और दिन इसको बनाऊँ ना तो ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ अच्छे से पूरा। तो बस मेरा नाश्ता अभी बन चुका है, मैं और एक तो रोटी बनाना बाकी है। मैं आलू के पराठे पता नहीं मेरे जो सासू माँ है ना वो खाएंगे कि नहीं, तो इसी की वजह से ना मैं रोटी भी बना रही हूँ। 2-3 रोटी बना लूँगी ताकि मेरे सासू माँ को मैं दे दूँ। और पूछूंगी पहले कि वो आलू के पराठे खाएंगे कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे ना इतना ज़्यादा नहीं बनता है ये सब, तो पता नहीं वो खाएंगे कि नहीं खाएंगे। तो पहले मैं पूछ लूँगी कि आप खाओगे कि नहीं बोल के, और उसके बाद जो है मैं दूंगी। अगर नहीं खाएंगी तो मैं रोटी दे दूंगी, सिंपल सा जो सादा रोटी मैं बना रही हूँ, थोड़ा सा तेल दे दिया है उसमें मैंने, तो बस रोटी ही दे दूंगी।
और आज आप लोगों ने अपने घर में क्या क्या नाश्ता बनाया है मुझे बताना। माही अभी स्कूल भी गई है और माही के लिए भी मुझे रख दूंगी एक, क्योंकि वो आके खाएगी। वैसे तो वो कह रही थी कि उसे खाना है, तो मेरे पास नहीं बना था ना, तो इसी वजह से उसने नहीं, तो मैंने नहीं बनाया था। जब वो स्कूल के लिए निकली ना तो मेरा पराठा जो है मैं नहीं बनाई थी, तो इसी वजह से ना मैं नहीं दी उसको, तो इसके लिए उसके लिए ना मुझे रखना पड़ेगा। तो पराठे के साथ मैं लूँगी थोड़ा सा चटनी टमाटर की, और फिर मैं थोड़ा सा चाय भी बनाऊंगी, क्योंकि चाय भी पियेंगे मेरी सासू माँ जो है, चाय के साथ ही खाते हैं। और आप लोग ना बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हो मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग इतना सपोर्ट करते हो मुझे, तो प्लीज़ आप लोग ऐसे ही सपोर्ट कीजिएगा मुझे, क्योंकि मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और आप लोग जब भी सपोर्ट करते हो या फिर मुझे कुछ सजेशन देते हो कि दी ऐसा करना चाहिए आपको, या फिर ऐसा आप ये करो वो करो, तो ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। सच बता रही हूँ मैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं सब कुछ जानती हूँ, कुछ कुछ जानती हूँ और बहुत कुछ नहीं जानती हूँ। तो मैं आप लोगों से ही सीखूंगी, मुझे आप लोगों से ही सीखना है। तो अगर आपको कुछ बताना होगा मुझे ना, तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि मुझे क्या करना चाहिए। अगर कुछ भी कोई भी बात अगर आपको लगता है कि नहीं दी को ऐसा, आपको ऐसा करना चाहिए तो कि वैसा करना, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा मुझे। और ये बात ना मैं हमेशा कहती हूँ आपको कि मैं नहीं जान पाती हूँ ना कि मुझे क्या करना चाहिए तक, क्योंकि ऐसा होता है ना कि जो मुझे पसंद आता है, जैसे कि मैं किसी यूट्यूब में देखती हूँ ना, तो मुझे जो चीज़ पसंद आती है ज़रूरी नहीं है कि आपको भी वही चीज़ पसंद आए। तो आप लोग मुझे बताया करो कि आपको कौन कैसा वीडियो चाहिए, आपको कैसा वीडियो देखना है। अगर मेरे हो पाएगा ना, मैं कर पाऊँगी, अगर मैं कर पाऊँगी तो मैं ज़रूर करूँगी, जितना हद तक मैं कर पाऊँगी उसको ज़रूर करूँगी। तो आप लोग बताया करो मुझे। और जो नहीं हो पाएगा, अगर मेरा नहीं होगा करना, अगर मैं उस चीज़ को नहीं कर पाऊँगी ना, तो मैं आपको बता दूँगी कि मैं ये नहीं कर सकती हूँ बोल के। तो आप लोग अपना सजेशन देना मत भूलिएगा, आप लोग ज़रूर दीजिए मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके सजेशन पर काम करना और आपके सजेशन को पढ़ना। तो फिर चलिए गाइज, मैं ना पराठे को सारे बना लेती हूँ और फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो चलिए गाइज, सभी ना मैंने अपना जो ब्रेकफास्ट है ना मैंने ख़त्म किया है नाश्ता। तो अभी मैंने नाश्ता करने के बाद जाऊंगी, मैं थोड़ी देर के बाद खाना बनाऊंगी। तो अभी मैं जाऊंगी थोड़ा सा, मेरे हस्बैंड फिर अभी प्रोग्राम जाने वाले हैं तो उनके लिए कुछ काम है मुझे, तो बस उसी काम में लग जाऊंगी अभी। और मैं आप लोगों से थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।
और नहाने के बाद जो है ना मैंने कपड़े नहीं सुखाए थे, तो अभी मैं कपड़े सुखा लूँगी। और अभी टाइम हो रहा है शायद 11 बज रहे होंगे, तो अभी मैं सारे कपड़े को यहीं पे डाल रही हूँ और ऊपर नहीं डालूँगी मैं, क्योंकि अभी ऊपर जाने में मुझे बहुत ज़्यादा मतलब आलस लग रहा है, तो इसी वजह से ना मैं यहीं पे ही डाल लूँगी। और अभी मैं रूम पे आ गई हूँ और मुझे कुछ कपड़ों को जो है प्रेस करना है मेरे हस्बैंड के, तो वो प्रोग्राम जाएंगे, तो इसी वजह से मैं उनको प्रेस कर लूँगी। और वैसे तो पहले से बहुत सारे कपड़े थे जिनको मैंने प्रेस किया था, लेकिन ये जब आए थे ना कल, तो ये कपड़े को छोड़ के गए थे ताकि मैं इसको धोकर प्रेस कर देना बोल के कह के गए थे मुझे। तो बस मैंने इसको कल धोया था, तो आज मैं इसको प्रेस कर लूँगी। और अभी प्रेस करने के बाद जो है मैं आराम से खाना बनाऊँगी। और मेरे हस्बैंड जो है जाएंगे अभी खाना नहीं खाएंगे, खाना तो वो वहीं पे खाएंगे, तो यहीं पे मैं बस प्रेस करने के बाद उनका जो जो सामान है वो रख दूंगी ताकि वो चले जाएं और फिर मैं आराम से खाना बनाऊंगी। तो चलिए फिर मैं प्रेस कर लेती हूँ। तो आज का मेरा वीडियो यहीं तक का था। आपको कैसा लगा मेरा आलू का पराठा ज़रूर बता, आप लोगों को कैसा लगा मेरा आलू का पराठा रेसिपी ज़रूर बताना मुझे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मैं ना एक वीडियो इसमें एक क्लिप डालूंगी जो कि कल का है, और माही ने मेरा जो मेकअप किया है तो वो क्लिप मैं इसी वीडियो पे डाल रही हूँ, आप लोग देखिए और इन्जॉय कीजिए। और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।
और अभी ना वो मेरा मेकअप करने के लिए सामान लेके आई है, आप लोग देख सकते हो। तो वो गई है, तो अभी वो ना अपना जो फ्रॉक है वो पहन के आ गई है, क्योंकि अभी वो मुझे मेकअप करने वाली है। तो चलिए फिर देखते हैं ये मेरा मेकअप कैसे करती है। चलो, क्या करने वाली हो बेटा अभी बोलो तो?
मैं क्या
किसका मेकअप करोगी?
आजा का।
आजा का।
हाँ,
आओ चलो।
कितनी
कितना मच्छर चाब रहे हैं रे,
कितना बच्चा
है ना?
नहीं अटका, तू तो अटका दी है,
हाँ, मैं क्या कर दी हूँ?
तू तो अटका दी।
अटका दी हूँ किसको?
हाँ देखो।
हाँ चलो अभी मेकअप स्टार्ट, 1 2 3 स्टार्ट। चलो नहीं इधर नहीं बेटा, इधर मोर ठीक है, ये बैठ के करोगा।
हाँ बैठ कर, मैं नहीं बैठूंगी, ठाड़ होकर करूंगी। दे
थोड़ा सा निकालो, थोड़ा सा, बस हो गया। आंखी में मत घुसाना। चलो बस बेटा हो गया, आंखी में मत घुसाना, ठीक है? हाँ। इधर से करो, इधर से, और इधर भी करो। हाँ, आंखी। <laughs>
क्या देखो। हाँ
रुको ना, अभी नहीं देखेंगे, अभी ना ऐसे कर देंगे, बाद में करेंगे। जिसे करोगा तुम जल्दी से नहीं कर दोगे, अच्छे से लगाओ।
हो गया।
तो आप लोग देख सकते हो माही मेरी मेकअप कर रही है और उसे बहुत पसंद है मेकअप करना। वो खुद भी हमेशा लिपस्टिक लगाती रहती है और एक जो बैग रखती है ना, वो आप लोगों ने देखा होगा, उस बैग पे उसका जो मेकअप है ना, सामान सारा है। तो आप लोग को आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा अगर ज़रूर बताना मुझे, और लाइक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा गाइस। तो मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे वीडियो को ना फुल वॉच करने के लिए बहुत बहुत thank you. तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।